हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं natver chaudhary। सुबह मैंने एक पोस्ट के माध्यम से आपको rpsc_2nd_grade 2016 के संदर्भ में एक सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया था उसकी एक एक कटिंग मैंने आपको डाली थी। हो सकता है वह पोस्ट आपको आधी अधूरी दिखाई दे क्योंकि जो साइज होता है वो काफ़ी छोटा होता है। अब इस वीडियो के माध्यम से फुल डिटेल के साथ मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए दोस्तों, जो सुप्रीम कोर्ट है उसने हाई कोर्ट के दखल पर सवाल उठाया है, जिसमें बात क्या थी। सुप्रीम कोर्ट ने भर्तियों में प्रश्नों को सही गलत ठहराने के मामले में हाई कोर्ट के दखल पर सवाल उठाते हुए राज्य सरकार को बड़ी राहत दी है। कोर्ट ने कहा कि न्यायिक प्रक्रिया में मामला लंबा चलने से भर्तियों में देरी होती है और उसका प्रशासन चलाने में खामियाजा उठाना पड़ता है। न्यायाधीश एल नागेश्वर राव, न्यायाधीश हेमंत गुप्ता व न्यायाधीश अजय रस्तोगी की बेंच ने द्वितीय श्रेणी शिक्षकों के पिचानवे सौ इक्यावन पदों पर 2016 की भर्ती के मामले में अपीलों को खारिज करते हुए यह फैसला सुनाया है। कोर्ट ने सामाजिक विज्ञान, संस्कृत, हिंदी, अंग्रेजी व गणित विषयों के शिक्षकों की भर्ती के मामले में यह आदेश दिया है। यानी पाँच विषयों के संदर्भ में यह आदेश है, सिर्फ विज्ञान विषय को छोड़कर। 21 मई 2019 की चयन सूची, यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देना, 21 मई 2019 की चयन सूची और 22 मई 2019 की प्रतीक्षा सूची के आधार पर चयन को सही ठहराया है। यानी जो चयन किया गया था, चाहे मुख्य सूची की बात हो चाहे प्रतीक्षा सूची की बात हो, उसको सही ठहराया गया है। यहाँ पर कोर्ट ने इस मामले में विकास कुमार गुप्ता व अन्य की एसएलपी को खारिज कर दिया है। अब आते हैं मेन बात पर। खाली पद का जो मामला है वह सुप्रीम कोर्ट ने आरपीएससी पर छोड़ा है। कोर्ट ने कहा कि खाली पदों को प्रतीक्षा सूची से भरने के मामले में वह दखल नहीं दे सकता, लेकिन इस मामले में सरकार व आरपीएससी निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र रहेंगे। तो यहाँ पर एक बड़ा सवाल, जो सरकार है और आरपीएससी है, दोनों का यह कार्य है कि स्वतंत्र है इस चीज़ के लिए कि खाली पदों को जो प्रतीक्षा सूची है उससे भरा जाए या ना भरा जाए। तो मैं यहाँ पर आपसे बिल्कुल स्पष्ट कहना चाहता हूँ कि 2016 की जो भर्ती है, प्रतीक्षा सूची में जब चयन का जो आधार है उसको सही ठहराया गया है तो वेटिंग शत प्रतिशत निकलेगी। और दूसरी बात, 8 सप्ताह में प्रक्रिया पूरी करने के निर्देश, यानी आठ सात छप्पन, यानी हम 2 मंथ मान सकते हैं। यानी कहने का अर्थ ये हुआ कि ये प्रक्रिया जो है आपको बहुत जल्द अब देखने को मिल सकती है, यानी हमको एक या डेढ़ महीने का इंतज़ार करना पड़ सकता है, क्योंकि 2016 की जो भर्ती है लगभग जो उस समय चयनित हुए थे उनका प्रोबेशन भी पूरा हो चुका है। तो इस तरह के मामला रहा है। शीर्ष कोर्ट ने पाँच सवालों के मामले में हाई कोर्ट के 12 मार्च 19 के आदेश को भी गलत माना है। अदालत के दखल से तीन परेशानी। शीर्ष कोर्ट ने कहा कि भर्तियों के मामले में अदालत ने दखल से तीन परेशानी होती है। पहली, भर्ती में देरी होती है। दूसरी, अस्थायी तौर पर प्रक्रिया में शामिल होने वाले नियमित होने का दावा करते हैं, यानी पहले उन्हें अस्थायी तौर पर नियुक्त तो कर दिया जाता है लेकिन बाद में स्थायी होने के लिए दावा करते हैं। स्टाफ की कमी से प्रशासन चलाने में भी परेशानी होती है। अब यहाँ सरकार का क्या पक्ष रहा? राज्य सरकार की ओर से वरिष्ठ अधिवक्ता मनीष सिंघवी ने कहा कि सरकार ने चयन प्रक्रिया को याचिका के अधीन रखते हुए भर्ती की। मामला लंबा चला, तब तक भर्ती रोके रखने से राज्य को मुश्किल होती है। हाईकोर्ट ने जिनके मामले में आदेश दिया उन्हीं को राहत मिलनी चाहिए। आरपीएससी की ओर से अधिवक्ता अमित लुभाया ने कहा कि मेरिट हाई कोर्ट के आदेश पर ही तैयार की गई। अब यहाँ ये देखने वाली बात है कि जो खाली पद का जो मामला है आरपीएससी पे जो छोड़ा गया है, यहाँ पर राज्य सरकार और आरपीएससी मिलकर क्या निर्णय लेती हैं, यानी जो खाली पद हैं उनको प्रतीक्षा सूची से भरते हैं या नहीं भरते। लेकिन मेरा यही मानना है कि प्रतीक्षा सूची से ही खाली पदों को भरा जाना चाहिए यहाँ पर, और आगे आने वाला जो समय है वही बताएगा। लेकिन जो ये सुनवाई में जो हुआ वो मैंने आपको पूरी डिटेल यहाँ पे बताई है, और भी कोई इस संदर्भ में अपडेट आती रहेगी आपको अवश्य मैं बताता रहूँगा। इसी के साथ धन्यवाद दोस्तों।